एनएमसी की तर्ज पर बनेगा फार्मेसी आयोग, हर कॉलेज की होगी रेटिंग। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की पहल। केंद्र सरकार ने फार्मेसी अधिनियम 1948 को मौजूदा फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया को भंग कर आयोग के गठन का फैसला किया है। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में होगा। इससे पहले 2019 में सरकार ने मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया को भंग कर एनएमसी का गठन किया था। लोकप्रिय voice assistant company Amazon Alexa में होगी छंटनी, भारत पर भी पड़ेगा असर। कर्मचारियों को लिखे एक नोटिस में अमेज़न के एलेक्सा और फायर टीवी के उपाध्यक्ष डैनियल रॉस ने लिखा कि कंपनी कुछ भूमिकाओं को खत्म कर रही है। जेईई मेन 2024 के लिए अबू धाबी नया परीक्षा केंद्र, भारत के राजदूत की मांग पर एनटीए ने की अधिसूचना जारी। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की वरिष्ठ निदेशक डॉक्टर साधना पराशर की ओर से इस संबंध में अधिसूचना जारी की गई है। इसमें लिखा है कि अबू धाबी में बड़ी संख्या में छात्र जेईई मेन 2024 परीक्षा में शामिल होना चाहते हैं। इसरो के एक वैज्ञानिक को दिया जाएगा पहला मनोहर पर्रिकर युवा वैज्ञानिक पुरस्कार, सीएम सावंत ने दी जानकारी। गोवा के मुख्यमंत्री ने प्रमोद सावंत ने पहले मनोहर पर्रिकर युवा वैज्ञानिक पुरस्कार की घोषणा की है। एजुकेशनल इकोसिस्टम में आया सुधार, उभरती इकोनॉमी के लिए टेम्पलेट का काम कर सकती है नई शिक्षा नीति: प्रधान। एसएसएसी ने विकल्प सह वरीयता फॉर्म को लेकर जारी की महत्वपूर्ण सूचना। चार वर्षीय यूजी करने वालों को दी जा सकती है एक वर्षीय पीजी की अनुमति, स्टूडेंट्स बदल सकेंगे लर्निंग मोड। देश में पहली बार सत्र 2024 से एक साल की मास्टर डिग्री। अध्यक्ष बोले, राज्यों, विश्वविद्यालय को भेजेंगे मसौदा। मद्रास उच्च न्यायालय का फैसला, कोविड ड्यूटी पर रहे पीजी छात्रों को चयन में मिलेगा फायदा। तीन हज़ार चार सौ बाईस बेटियों का आईआईटी में दाखिला, ग्यारह को open merit, all India rank की मेरिट से छात्राओं ने बनाई जगह। ऐसी ही अपडेट के लिए देखते रहिए education and campus digest metromirror.com.